नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं Harish Tiwari आप सबका स्वागत करता हूं आपके बहुत ही प्यारे चैनल यहाँ पे World Affairs के अंदर। साथियों आज यहाँ पे 13 मई और शुरू करते हैं 13 मई के बहुत ही शानदार Current Affairs को बहुत ही प्यारे क्वेश्चन के साथ में। साथियों पहला क्वेश्चन ये है कि अभी किस बैंक के द्वारा यहाँ पे देखिए लॉन्च की गई है सर्विस जिसका नाम है I choose my number जो फीचर है। तो ये जो फीचर है ये लॉन्च किया गया यहाँ पे देखिए जन स्मॉल फाइनेंस बैंक के द्वारा, यहाँ पे जन लघु वित्त बैंक के द्वारा। देखिए जब बात करेंगे पे जन यहाँ पे फाइनेंस स्मॉल बैंक के बारे में बच्चे, तो इसका जो मुख्यालय है वो कहां पड़ता है? बेंगलुरु में। अजय कन्वल जी देखिए इसके यहाँ पे वर्तमान में एमडी सीईओ है। इसे 24 जुलाई 2006 में स्थापित किया गया था। टैगलाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। टैगलाइन यहाँ पे क्या है? पैसे की कदर। और इसने क्या किया है, अपने सारे के सारे कस्टमर्स हैं जो अक्रॉस द इंडिया है, ओवरऑल इंडिया में जहां कहीं पे भी है, उन सबको ये ऑफर किया है कि वो अपने सेविंग्स और यहाँ पे देखिए करंट अकाउंट नंबर का जो नंबर है वो अपने अकॉर्डिंग लगा सका, आ, अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर डाल सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग चूज कर सकते हैं। तो ये बहुत बड़े फैसिलिटी है जो प्रोवाइड की गई है, जिसका नाम है बच्चे यहाँ पे क्या, I choose my number feature for all the customer across India, Jan small finance bank के द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे ये दिया गया है कि अभी हाल ही में किसे अपॉइंट किया गया है as a chairman and managing director of Bharat Petroleum Corporation Limited BPCL. तो बीपीसीएल के जो नए चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर जो बने हैं मेरे साथी, वो कौन बने यहाँ पे? अरुण कुमार सिंह जी बने हैं। यस मेरे साथियों, देखिए अरुण कुमार सिंह जी की जब मैं बात करता हूं तो ये देखिए पहले आरबीआई में थे, आरबीआई में का थोड़ा काम था, लेकिन अब आरबीआई से प्रमोट करके वो यहाँ पे लाए गए हैं। और बीपीसीएल की हम जब बात करते हैं मेरे साथियों, तो इसका मुख्यालय कहां पर था? मुंबई में। 1952 में इसकी स्थापना की गई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है, याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यहाँ पे ये दिया गया है कि यहाँ पे किसे अपॉइंट किया गया है as a CEO of National Asset Reconstruction Company. तो नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी के जो नए सीईओ बनाए गए हैं वो बनाए गए हैं देखिए पदम कुमार नैयर जी, जिनकी फोटो आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। चलिए साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया कि रिसेंटली यहाँ पे इंडियन चैम्बर्स कॉमर्स के द्वारा एक अवार्ड दिया गया है जिसका नाम है ग्रीन एनर्जी अवार्ड। ये जो अवार्ड है ना मेरे साथियों, ये किस संस्थान को मिला है और ये एक्चुअल में कोलैबोरेशन के साथ कोलैबोरेशन में दिया गया है। तो इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स के कोलैबोरेशन में दिया गया है, किसके साथ दिया गया मैं बताने वाला हूं। तो ये जो अवार्ड इस बार दिया मेरे साथियों, किसे दिया गया है? तो ये दिया गया पे Indian Renewable Energy Development Agency Limited, that is IREDA। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनने वाला है। देखिए तो यहाँ पे IREDA को मेरा साथी इसमें मिला है क्या, देखिए भारतीय चैम्बर ऑफ कॉमर्स के द्वारा इस वर्ष का ग्रीन ऊर्जा अवार्ड। देखिए जो ग्रीन ऊर्जा अवार्ड है ना, ये भारत की जो चैम्बर्स कॉमर्स का, जो भारत का देखिए जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स है और इंटरनेशनल सोलर अलायंस, इन दोनों के कोलैबोरेशन से दिया गया। आपको मैं बता चुका था कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस की जब बात करते हैं तो उसकी जो वर्तमान में चेयरमैन और यहाँ पे डीजी हैं, जो डायरेक्टर जनरल है, वो कौन है अजय माथुर है। और जब बात करेंगे यहाँ पे देखिए हम IREDA के बारे में, तो यहाँ पे इनके देखिए वर्तमान में कौन बच्चे यहाँ पे, इनके देखिए सीएमडी है जिनका नाम है प्रदीप कुमार दास। तो ये जो व्यक्ति आपको दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे अवार्ड लिए, इनका नाम यहाँ पे क्या है, प्रदीप कुमार दास है। IREDA की जो स्थापना है वो हुई थी यहाँ पे 11 मार्च 1987 को और भारत के द्वारा यहाँ पे स्थापित ये संगठन है। वहीं पे देखिए बच्चे कंफ्यूज होते हैं IREDA और IRDA को लेके। तो मैं बता दूं मेरे साथियों, देखिए दोनों अलग अलग हैं। हम जब बात करते हैं IREDA के बारे में, that is Indian renewable energy development agency, और हम जब बात करेंगे पे IRDA के बारे में, that is the insurance regulatory and development authority, जो यहाँ पे 1999 में बना था और ये कब बना बच्चे यहाँ पे 1987 में बना है। ये सारी की सारी बात आपको मैं डिटेल से बता चुका हूं, इसमें कंफ्यूज मत होना, गलती से भी गलती मत कर देना। देखिए यहाँ पे मिलते जुलते शब्द थे, इसको मुझे लगा कि वो बताना चाहिए आप लोगों को। चलो अगर देखिए बात करें यहाँ पे, तो इस साल देखिए वर्ल्ड फूड प्राइज किसे मिला है, तो ये मिला यहाँ पे शकुंतला हरिकृष्णन को। तो यहाँ पे शकुंतला हरक सिंह है एक्चुअली में, तो शकुंतला हरक सिंह हरक सिंह जी को देखिए ये मिला है इस बार क्या मेरे साथी वर्ल्ड फूड प्राइज। ये आपसे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछेंगे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, आपके सामने वो ये है, एक ऑनलाइन इन्वेस्टमेंट प्लेटफॉर्म है जिसका नाम है ग्रो। तो ग्रो ने क्या किया है, किसे यहाँ पे एक्वायर कर लिया है, किस म्यूचुअल फंड कंपनी को यहाँ पे देखिए अधिग्रहित कर लिया है, इसे यहाँ पे एक्वायर कर दिया है। इसका सही आंसर बच्चे यहाँ पे क्या देखिए, इंडिया बुल्स म्यूचुअल फंड को। क्या बात है, बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे म्यूचुअल फंड जो, जो कंपनी है ग्रो, उसे यहाँ पे एक्वायर किया किसने, इंडिया बुल्स को 175 करोड़ में। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट ये आ, बन सकता है। देखिए हम जब बात करते हैं म्यूचुअल फंड्स के बारे में, आपने यहाँ पे सुना होगा देखिए म्यूचुअल फंड्स के बारे में आजकल बहुत चल रहा है मार्केट में भी, और यहाँ पे बहुत सारी टीवी एडवर्टीजमेंट भी आ रही है। तो ये मार्केट एप्लीकेशन है, ये एक ऑनलाइन एप्लीकेशन है ग्रो, जो आपको देखिए प्रोवाइड कराता है कि आप खुद का इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और खुद उस इन्वेस्टमेंट को मॉनिटर कर सकते हैं। देखिए म्यूचुअल फंड्स का जो इन्वेस्टमेंट है आज बहुत ईजी हो चुका है। बहुत सारे एप्लीकेशन हैं जो आपको तरीके बताती हैं कि किस तरह से इन्वेस्टमेंट कीजिए और कहाँ पे रिस्क है, कहाँ पे रिस्क नहीं है। तो पूरा का पूरा ऑनलाइन मार्केटिंग की, मार्केटिंग की जा रही है और बहुत ही कम समय के अंदर से बहुत ज्यादा कस्टमर बना लिए हैं। एक सर्वे किया गया जिसमें बताया गया था कि अभी ग्रो की जब बात करते हैं तो ग्रो एप्लीकेशन के भारत में ही कम से कम यहाँ पे डेढ़ करोड़ से ज्यादा यहाँ पे क्या कस्टमर्स हैं। तो बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है जो ग्रो यहाँ पे कवर कर चुकी है और इसने इंडिया बुल्स को यहाँ पे खरीद लिया है। इंडिया बुल्स की जो म्यूचुअल फंड सर्विस है उसे खरीद लिया है। ग्रो की जब बात करेंगे तो 2006 में यहाँ पे देखिए व्यक्ति थे जिनका नाम है ललित केशर। तो ललित केशर के द्वारा इसकी मुख्यतः स्थापना की गई थी। बेंगलुरु में ये बेस्ट एक स्टार्टअप है जो किया जा रहा है। और यहाँ पे हम जब बात करते हैं मेरे साथियों तो बहुत सारी यहाँ पे फंडिंग्स है जो इस, इस एप्लीकेशन में की गई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बहुत ही बढ़िया है कि इनमें से कौन सी ई कॉमर्स कंपनी है जिसने लॉन्च की है Sanjeevani to match Covid patient with plasma donors.
और इसका जो सही आंसर है वो यहाँ पे देखिए स्नैपडील है। यस, तो स्नैपडील ने क्या किया है, यहाँ पे एक पूरा एप्लीकेशन यहाँ पे देखिए जारी किया है जिसका नाम है संजीवनी, और जिसका मेन काम है यहाँ पे कि प्लाज्मा डोनेशन को देखिए पूरा ट्रांसपेरेंट किया जाए और साथ ही साथ में जो नीडी व्यक्ति उन्हें प्लाज्मा दिया जा सके। देखिए जो मैं आपको बताऊं यहाँ पे बायोलॉजी के बारे में छोटा सा पॉइंट ये है कि हमारे शरीर में जो ब्लड होता है बेटा, तो हमारे शरीर में जो ब्लड होता है मेरे साथियों, तो ब्लड देखिए बहुत सारे कंपोनेंट से मिलकर बनता है। तो उसमें जो लिक्विड कंपोनेंट है उसे बोलते हैं प्लाज्मा, और प्लाज्मा देखिए हल्के पीले रंग में पाया जाने वाला लिक्विड कंपोनेंट है। और इसी प्लाज्मा के अंदर बेसिकली एंटीबॉडीज का फॉर्मेशन होता है जो हमारे शरीर के अंदर किसी भी इम्यून सिस्टम को बढ़ाने का काम भी करती है। हमें किसी भी वायरस, बैक्टीरिया, किसी भी पैथोजन से लड़ने का जो क्षमता मिलती है ना, जो इम्यूनिटी मिलती है, वो इसी एंटीबॉडी से मिलती है। और आपको बता दूं कि अगर एंटीबॉडीज डेवलप हो गई, it means कि you are secure, you are secure from the that point of view, आपके उस वायरस से, उस बैक्टीरिया से, उस पैथोजन से सुरक्षा की जा सकती है। तो हमारे शरीर में एंटीबॉडी की डेवलप करने के दो तरीके हैं, या तो इन्फेक्ट हो जाइए या कहीं बाहर से उसको अपने शरीर में ट्रांसफर करवा लीजिए बाय दी वैक्सीनेशन और बाय दी डोनेशन। तो ये दो तरीके हो सकते हैं। तो मेरा मानना है कि इन्फेक्टेड होना रॉन्ग डिसीजन रहेगा। अगर आप उसे लेते हैं by the method of vaccination तो वो ज्यादा सही रहने वाला है। प्लीज वैक्सीनेशन को करवा लीजिएगा। चलिए, तो संजीवनी यहाँ पे देखिए मेरे साथियों पूरा का पूरा एक फ्रेमवर्क है जो तैयार किया गया है किसके द्वारा पे देखिए, yes the right answer is Snapdeal. देखिए स्नैपडील ने पहले ये जो फीचर था ना अपने यहाँ पे कस्टमर्स के लिए, सॉरी कस्टमर्स बोल रहा हूं, अपने वर्कर्स के लिए, अपने एम्प्लॉयज के लिए यहाँ पे लेके आए थे, लेकिन बाद में इसको बढ़ा दिया गया है। तो ये आपसे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछेंगे। तो ये कोविड नाइनटीन के विरुद्ध में एक बहुत बड़ा साहसिक कदम है स्नैपडील के द्वारा किया गया। तो यहाँ पे बाय दी एसएमएस आपको ये सारी की सारी चीजें मिल जाएंगी। और ये पहले एम्प्लॉयज के लिए खोला गया था, लेकिन बाद में ये पूरे कस्टमर्स के लिए यहाँ पे खोल दिया गया है संजीवनी का कार्यक्रम। तो स्नैपडील, तो स्नैपडील देखिए इंडिया की एक ई कॉमर्स कंपनी है जो यहाँ पे न्यू दिल्ली बेस्ड है। इसे फरवरी 2010 में स्टार्ट किया गया था। कुणाल बहल वर्तमान में इसके सीईओ हैं। 4 फरवरी 2010 को इसकी स्थापना हुई थी कहां पे, न्यू दिल्ली के अंदर। और जसपीर इंफोटेक इसकी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन में शामिल होती है। रिसेंटली फेसबुक और पेटीएम ने लॉन्च किया है कोविड नाइनटीन वैक्सीनेशन को बढ़ाने के लिए यहाँ पे वैक्सीनेशन फाइंडर टूल। तो यहाँ पे देखिए हम जब बात करते हैं तो वैक्सीनेशन जो सेंटर्स हैं उनको फाइंड करने के लिए और जो स्लॉट मिल रहे हैं कि नहीं मिल रहे इसकी यहाँ पे जानकारी दिखाने के लिए यहाँ पे पेटीएम और यहाँ पे फेसबुक ने ये जो एप्लीकेशन है वो लॉन्च किया है। और मैंने आपको कल बताया था देखिए कि ट्विटर की जब बात करते हैं तो ट्विटर ने यहाँ पे 15 मिलियन डॉलर्स को जो सहायता राशि वो दी है भारत के तीन एनजीओ को कोविड नाइनटीन की इस पैंडेमिक से निपटने के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि किस देश ने यहाँ पे रिसेंटली अप्रूव कर दी है Pfizer vaccination for children in the age group of 12 to 15 group, 12 to 15 years. तो 12 से लेकर 15 वर्ष के जो बच्चे हैं उन्हें वैक्सीनेशन मिलनी चाहिए और वैक्सीनेशन लगनी चाहिए पी फाइजर। यहाँ पे इसको अप्रूव करने वाला देश कौन सा है? तो आंसर पे क्या मेरे साथ है यूएस, that is US. तो यूएसए है, एक्चुअली देखा जाए तो यूएस नहीं है यूएसए है। तो यूएसए ने इसे मंजूरी कर दी है। देखिए तो यहाँ पे पी फाइजर लगने वाली है, देखिए यूएस के द्वारा अप्रूव कर दिया गया है। देखिए ये जो बायोटेक है ना इसके द्वारा देखिए बनाया गया है। हम जब बात करेंगे तो दो डोज मिलने वाले हैं वैक्सीन को 15 से बारह से लेकर पंद्रह वर्ष के बच्चों में, और ये वैक्सीनेशन प्रोवाइड करने वाली है इन बच्चों को फ्रॉम दिस कोरोना पैंडेमिक। देखिए ये तो श्योर है, अगर पी फाइजर वहां पे काम करना शुरू कर दी तो भारत में जल्दी यहाँ पे ला दी जाएगी। और ऐसा नहीं कि भारत में वैक्सीनेशन हो नहीं रहा है, देखिए हो तो रहा है, लेकिन थोड़ा सा मैं बताऊं, देखिए कहीं ना कहीं मैनेजमेंट सही नहीं है अभी इस चीज को लेके। अभी जिस हिसाब से एटीन प्लस वैक्सीनेशन चल रहा है वो बहुत बहुत स्लो स्पीड से है। कल मैं एक रिपोर्ट पढ़ रहा था, मैं कभी इस रिपोर्ट पर चर्चा करूंगा। अभी भारत में देखा जाए सिर्फ डेढ़ प्रतिशत लोग हैं जो प्रॉपर वैक्सीनेट हो पाए हैं, डेढ़ से दो प्रतिशत लोग। सोचिए इतनी बड़ी आबादी में डेढ़ से दो प्रतिशत लोग वैक्सीनेशन में ले, ले पाना, प्रॉपर वैक्सीनेशन जब मैं बात कर रहा हूं उसकी बात कर रहा हूं मैं अभी, बहुत ही धीमी रफ्तार है वैक्सीनेशन की और बढ़नी चाहिए। चलो तो पी फाइजर देखिए एल्बर्ट बोरला इसके देखिए वर्तमान में सीईओ है और ये एक न्यूयॉर्क बेस्ड आप कह सकते हैं यहाँ पे यूएसए बेस्ड यहाँ पे कंपनी है जिसने वैक्सीनेशन को बनाया। देखिए डब्ल्यू एच ओ ने क्या किया है, यहाँ पे चाइना की वैक्सीनेशन है जिसका नाम है सिनोफार्म, तो सिनोफार्म को यहाँ पे कोविड वैक्सीन के इमरजेंसी यूज के लिए देखिए अप्रूवल कर दिया है। और साथ ही साथ मैं बता दूं मेरे साथियों कि चाइना ने क्या किया है अभी यहाँ पे पांच लाख वैक्सीनेशन, यहाँ पे पांच लाख वैक्सीन है जो गिफ्ट की हैं यहाँ पे भारत के पड़ोसी देश यहाँ पे बांग्लादेश को। देखिए जिस प्रकार से बांग्लादेश और भारत के संबंध बहुत मधुर होते जा रहे हैं, जिस तरह से भारत और बांग्लादेश के संबंध सुधरते जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं चाइना को भी आपत्ति है इस चीज को लेकर, ये इस बात सत्य है, क्योंकि ये दोनों के दोनों देश कहीं ना कहीं देखिए बे ऑफ बंगाल में बहुत बड़ी भूमिका निभाते हैं, बंगाल की खाड़ी में बहुत बड़ी भूमिका भी है इन दोनों की। और बता दूं मेरे साथियों कि कहीं ना कहीं देखिए भारत और यहाँ पे भारत का जो एरिया है ना, चिकन नेक वाला इलाका, अगर बांग्लादेश समर्थन में रहता है भारत के तो चिकन नेक का कोई खतरा में कभी मिलने वाला नहीं है, जैसा डोकलाम पे भी बीच में हुआ था सीन, हम उस पर कभी चर्चा करेंगे। तो यहाँ पे बांग्लादेश को देखिए पांच लाख वैक्सीन हैं जो यहाँ पे प्रोवाइड की है एज ए गिफ्ट, ये थोड़ा चिंता का कारण हो सकता है अगर देखा जाए तो इंटरनेशनल रिलेशंस के लिए, भारत के लिए। चलिए, किस देश की जनसंख्या 1.4 बिलियन को पार कर गई है? ये तो एकमात्र एकमात्र देश है, कौन सा है? चाइना है। देखिए yes, the China is the right answer, China is the right answer. तो यहाँ पे देखिए हम जब बात करते हैं तो नेशनल ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स के द्वारा ये एक पूरा ऑफिशियल डाटा आया है जिसमें 1.411 बिलियन यहाँ पे जनसंख्या हो चुकी है चाइना की। तो ये चाइना की जब बात करते हैं तो चाइना ने अपनी जनसंख्या को रोकने के लिए बहुत प्रयास भी किया और ऐसा नहीं कि रोका नहीं है, जिस स्पीड से लोग बढ़ रहे थे उस स्पीड को बहुत कंट्रोल कर दिया, लेकिन स्पीड तो थी। यहाँ पे चाइना में एक पॉलिसी है जिसका नाम था वन चाइल्ड पॉलिसी, जो 1969 में, आई थिंक यहाँ पे 1979 में, बच्चे एक मिनट ना, यस 1979 में यहाँ पे लागू की गई थी। तो देखिए वन चाइल्ड पॉलिसी, अब आपको मैं एक छोटी सी बात बताता हूं। देखिए एग्जामिनेशन में दो क्वेश्चंस बहुत प्यारे बनते हैं। पहला क्वेश्चन बनता है कि विश्व का बूढ़ा देश कौन सा है, तो विश्व का बूढ़ा देश है मेरे साथ यहाँ पे कौन सा है? जापान।
और विश्व का बूढ़ा होता हुआ देश कौन सा है? तो आंसर है पे चाइना। देखिए हुआ कि मेरे साथ कि जो वन यहाँ पे चाइल्ड पॉलिसी थी, इसके कारण से देखिए जनसंख्या का जो यहाँ पे बहाव था वो रुक तो गया, लेकिन अब यहाँ पे ये हो गया मेरे साथी कि बहुत से बच्चे, बहुत से लोग यहाँ पे बच्चे पैदा करना ही नहीं चाहते थे और यहाँ पे देखिए कहीं ना कहीं लोगों का जो बच्चों के प्रति रुझान था वो कम भी हो गया, जिस कारण से जनसंख्या में देखिए बहुत बड़ी गिरावट आई। लेकिन ये वन बिलियन की जनसंख्या को पार कर चुका है। यहाँ पे 70 इयर्स में सबसे कम यहाँ पे ग्रोथ रेट है पॉपुलेशन की चाइना की। ये बहुत बड़ा आंकड़ा भी सामने आया है कि पॉपुलेशन की जब ग्रोथ रेट की बात करते हैं चाइना की, तो सबसे कम यहाँ पे रफ्तार है इन सत्तर वर्षों के अंदर। भारत तो चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं, जल्दी हम चाइना को पीछे छोड़ देंगे इस मामले के अंदर भी। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम जो चलेंगे वो ये है बच्चे कि किसके द्वारा देखिए माइक्रोसाइट है जो लॉन्च किया गया है बैंक के द्वारा, कौन सा बैंक है जिसने माइक्रोसाइट को लॉन्च किया है? इसका सही बच्चा आंसर यहाँ पे क्या देखिए बैंक ऑफ बड़ौदा है। देखिए बैंक ऑफ बड़ौदा के द्वारा जो माइक्रोसाइट है वो सेम काम करता है। यहाँ पे जिस प्रकार से मैंने बताया स्नैपडील का यहाँ पे प्रोसेस आया था संजीवनी, तो यहाँ पे जिस प्रकार संजीवनी काम कर रही है कि वो यहाँ पे देखिए क्या करने वाले हैं, ऑक्सीजन के जो बेड हैं, यहाँ पे रेमडेसिविर इंजेक्शन हैं और साथ ही साथ में जो प्लाज्मा डोनर्स हैं उनकी पूरी की पूरी सूची जारी की जा रही है। सेम प्रोसेस की जा रही है यहाँ पे बैंक ऑफ बड़ौदा के द्वारा। तो ये यहाँ पे देखिए कोविड नाइनटीन की सिचुएशन को निपटने के लिए और यहाँ पे देखिए अदर सप्लाईज को पूरा करने के लिए, जैसे ऑक्सीजन सिलेंडर्स हो गए, यहाँ पे प्लाज्मा हॉस्पिटल बेड्स हैं, इनकी इंफॉर्मेशन मिलने वाली है यहाँ पे किसके द्वारा मेरे साथियों, बैंक ऑफ बड़ौदा के माइक्रोसेट के द्वारा। तो बैंक ऑफ बड़ौदा ने लॉन्च किया है microsite to support the staff amid in the second wave of COVID nineteen situation. तो देखिए बैंक ऑफ बड़ौदा की बात करते हैं तो अलकापुरी बड़ोदरा में देखिए इसका मुख्यालय है मेरे साथी, पहला क्वेश्चन बनेगा। यहाँ पे जब बात करेंगे यहाँ पे देखिए सयाजी राव यहाँ पे गायकवाड़ थर्ड, तो सयाजी राव गायकवाड़ थर्ड के द्वारा इनकी स्थापना की गई थी 1908 20 जुलाई 1908 में बड़ोदरा के अंदर। और देखिए अभी हाल ही में विजया बैंक और देना बैंक का इसमें विलय कर दिया गया है। बहुत सारे बैंक हैं जो आपस में मिलाए गए हैं। तो यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि विजया बैंक का और देना बैंक का किस बैंक में विलय कर दिया गया था, तो ये आंसर याद कर लीजिएगा। यहाँ पे कौन सा पे बैंक ऑफ बड़ौदा है, बैंक ऑफ बड़ौदा है, याद कर लीजिएगा मेरे साथी, एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछा जाएगा आप लोगों से। चलिए अभी देखिए एचडीएफसी बैंक की बात करते हैं। एचडीएफसी बैंक ने अभी अपना एक चैटबॉक्स जारी किया है जिसका नाम है यहाँ पे क्या, ईवा। अभी ईवा क्या है जरा समझिए। देखिए विलेज लेवल पे, गांव के लेवल पे जो एंटरप्रेन्योर्स हैं उन्हें यहाँ पे देखिए बढ़ावा देने के लिए, और यहाँ पे गांव के स्तर पे जितने भी यहाँ पे देखिए जो कुशल लोग हैं जो अपनी चीजों को बढ़ाना चाहते हैं उनकी सभी जानकारी को एक ही प्लेटफॉर्म पे लाया गया है। तो उन्होंने क्या किया, चैट बॉक्स को जारी किया है जिसका नाम है ईवा, ये याद कर लीजिएगा। और यहाँ पे देखिए एक ह्यूमन, ह्यूमन नहीं कह सकते, एक रोबोट है जो लेके आया है जिसका नाम है ईरा। तो यदि याद कर लीजिए बेटा, ह्यूमनॉइड यहाँ पे रोबोट है जिसका नाम है ईरा। अच्छा एक छोटी सी बात है, मैं माफी चाहूंगा मेरे शब्दों से, मेरे मुंह से गलती से यहाँ पे बेटा शब्द निकल जाता है, तो सॉरी फॉर दिस। ये मेरी थोड़ी आदत है पुरानी, मैं इसको जल्दी सुधारने की कोशिश करूंगा। I am literally sorry for this. चलिए तो ये सारी बातों को हमने बता दी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे ये, देखिए ये दो क्वेश्चन मैंने थोड़े पुराने लिए हैं लेकिन इंपॉर्टेंट थे, आपको बताने वाला हूं। इनमें से किसको यहाँ पे न्यूयॉर्क शहर में अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है? इंपॉर्टेंट है, मुझे लगा था आपको बताना चाहिए। इसका सही आंसर है मेरे साथियों पे कौन से देखिए, अनुपम खेर। यस, तो अनुपम खेर को मिला है best actor at New York City international film festival. अब ये जो पुरस्कार दिया गया है ये दिया गया है देखिए एक शॉर्ट फिल्म के लिए जिसका नाम है हैप्पी बर्थडे। देखिए ये फिल्म मैंने देखी है अभी, आपको वहां पे तो नहीं मिलेगी, यूट्यूब पे तो नहीं मिलेगी, लेकिन I manage from somewhere else कि मैंने यहाँ पे देख ली है। बहुत ही शानदार मूवी है, ज्यादा बड़ी मूवी नहीं है, शॉर्ट मूवी है। अब देखिए क्या गजब की एक्टिंग की है इसके अंदर अनुपम खेर ने, तो इन्हें पुरस्कार मिलना तो स्वाभाविक सी बात है। देखिए भारत में कदर तो है, भारत में कहने के टैलेंट तो है, ये सत्य बात है। तो इसको याद कर लीजिएगा कि अनुपम खेर को मिला है फॉर दी शॉर्ट फिल्म यहाँ पे हैप्पी बर्थडे। चलो देखिए इस साल जो ऑस्कर दिए गए थे ना 26 अप्रैल को, तो 26 अप्रैल को जो ऑस्कर दिए गए थे उसमें देखिए बेस्ट फिल्म यहाँ पे कौन सी थी, नोमाडलैंड, याद कर लीजिएगा। और ऑस्कर अवार्ड के लास्ट में यहाँ पे देखिए ट्रिब्यूट दिया गया यहाँ पे इरफान खान को, जिनका पिछले साल यहाँ पे निधन हो चुका था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चे यहाँ पे दिया गया है कि अभी हाल ही में देखिए चर्चा में रहे पारसी खिलाड़ी जिनका नाम है जो अभी यहाँ पे भारतीय राष्ट्रीय क्रिकेट टीम का सदस्य बन चुके हैं, उनका नाम क्या है? तो इनका जो नाम है मेरे साथी वो क्या है, देखिए यहाँ पे उनका नाम है अर्जन यहाँ पे नगवासला, अर्जन नाग वासवाला। ओके, तो अर्जन नागवासवाला देखिए इनका नाम है। आपको बता दूं कि अर्जन नागवासवाला यहाँ पे देखिए एक पारसी खिलाड़ी है जो 28 इयर्स के बाद भारतीय खिलाड़ी टीम में चुने गए हैं। अगर बात की जाए देखिए तो 1975 में यहाँ पे फारूक इंजीनियर थे जिन्होंने जिन्होंने फाइनल टेस्ट खेला था, जो पारसी खिलाड़ी थे। और हम जब बात करेंगे पे दियाना एदुजी, यहाँ पे देखिए वुमेन टीम में थी जो जुलाई उन्नीस सौ तिरानवे में आई थी, जिनकी फोटो आप यहाँ पे स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। तो 28 वर्षों के बाद यहाँ पे अर्जुन नागवासवाला देखिए यहाँ पे कोई व्यक्ति बने हैं जो यहाँ पे इस टीम में शामिल हुए हैं, पारसी खिलाड़ी हैं जो भारतीय क्रिकेट टीम में शामिल किए गए हैं। ये बेसिक इंफॉर्मेशन आपसे पूछ सकते हैं। तो ये सारी की सारी जानकारी आपको मैंने दे दी है। चलिए बच्चे देखिए इसमें हम बाद में बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि अभी हाल ही में किसके द्वारा देखिए पतंजलि बिस्किट जो ग्रुप है उसका यहाँ पे अधिग्रहण कर लिया गया है, एक्वायर कर लिया गया है। तो ये अधिग्रहण किया गया यहाँ पे देखिए रुचि सोया के द्वारा। देखिए रुचि सोया जो यहाँ पे Ruchi Soya industries private limited है, उन्होंने क्या किया है यहाँ पे पतंजलि जो बिस्किट्स हैं इनका अधिग्रहण कर लिया है फॉर रुपीज सिक्सटी करोड़। आपको बता दूं मेरे साथियों कि ये देखिए कहीं ना कहीं इन्हीं का एक छोटा सा पार्ट माना गया है जिसका अधिग्रहण किया गया है। तो पतंजलि की जब बात करते हैं तो पतंजलि आयुर्वेदा जो यहाँ पे बहुत सारे प्रोडक्ट्स बनाने के लिए फेमस भी है, इसके बालाकृष्ण देखिए ओनर है। जनवरी 2006 हरिद्वार में इसकी स्थापना की गई थी और देखिए रामदेव और बालाकृष्ण के फाउंडर्स में माने गए हैं। वैसे देखिए रामदेव बाबा जी जो भारत में योग गुरु माने गए हैं वो इसके फाउंडर मेंबर्स में से एक है।
वहीं पर हम जब बात करते हैं रुचि सोया के बारे में, तो संजीव अस्थाना जी देखिए वर्तमान के सीईओ हैं। दिनेश सहारा जी के द्वारा से फाउंडेड किया गया था 1985 में, मध्य प्रदेश में इसका हेडक्वार्टर पड़ता है। देखिए जब मैं बात करता हूं सोयाबीन के बारे में, सोया, देखिए सोयाबीन यहाँ पे मध्य प्रदेश में बहुत ज्यादा उगता है। आपको पता होना चाहिए कि जो सोयाबीन है तो सोयाबीन का जो उत्पादन है वो मध्य प्रदेश में ज्यादा है और इस कारण से मध्य प्रदेश को सोयाबीन स्टेट कहते हैं, सोया स्टेट भी कहते हैं। आपसे क्वेश्चन पूछेंगे। अच्छा, सोयाबीन का यहाँ पे वनस्पतिक नाम क्या है, वेजिटेशन नाम क्या है, उसे कहते हैं ग्लाइसिन मैक्स। याद कर लीजिएगा मेरे साथियों, यदि आप बात करें यहाँ पे ग्लाइसिन मैक्स, यहाँ पे ग्लाइसिन मैक्स यहाँ पे किसका नाम है बच्चे, तो यहाँ पे सोयाबीन जो फसल होती है उसका वैज्ञानिक नाम कह दीजिए या वनस्पतिक नाम कह दीजिए, वेजिटेशन नाम कह दीजिए, वो यहाँ पे क्या है, ग्लाइसिन मैक्स है। और इसका जो सबसे ज्यादा उत्पादन है ना वो मालवा के पठार में है। अच्छा, आप में से कितने बच्चे जानते हैं कि मालवा का पठार और मालवा का मैदान एक है या अलग अलग है? आप इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा कि मालवा का पठार और मालवा का मैदान कैसे हैं, एक है या अलग अलग है, कहां पर है, ये भी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा आप लोग। चलिए साथी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में। देखिए अभी हाल ही में देखिए नासा का यहाँ पे देखिए एक स्पेसक्राफ्ट है जिसका नाम है ओसिरिस आरईएक्स। तो ये रिटर्न हो चुका है वापस पृथ्वी पर, यहाँ पे किस एस्टेरॉयड से अपनी सारी सूचनाओं को प्राप्त करके। तो ये एक एस्टेरॉयड की यात्रा पे गया था जिसका नाम है बेन्नू। अब देखिए जो बेन्नू एस्टेरॉयड है ना, ये यहाँ पे गया और सारी की सारी इंफॉर्मेशन को कलेक्ट किया, दो साल के बाद दोबारा से पृथ्वी पर वापस आ चुका है। दो साल तो नहीं हुए यहाँ पे, देखिए चार साल हो चुके हैं, एक्चुअली देखा जाए तो चार साल हो चुके हैं। तो देखिए दो ईयर की जर्नी पूरी करके ये दोबारा से कहां पे आ चुका है मेरे साथ, भारत आ, आ, पृथ्वी पर आ चुका है। तो इसने क्या है, बहुत सारे सैंपल्स को कलेक्ट किया है एस्टेरॉयड से। अभी देखिए एस्टेरॉयड्स क्या होते हैं मैं आपको बताने वाला हूं, थोड़ा सा सब्र कीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे ये एयरक्राफ्ट है मेरे, यहाँ पे देखिए बच्चे ये स्पेसक्राफ्ट है जिसने एस्टेरॉयड से बहुत सारी चीजों को प्राप्त किया है। अभी एस्टेरॉयड्स क्या देखिए हमारी सोलर सिस्टम की जब बात करेंगे तो सोलर सिस्टम के बनने के बहुत सारे थ्योरीज हैं, बहुत सारे हाइपोथेसिस भी दिए गए हैं। तो यहाँ पे देखिए बिग बैंग थ्योरी है और यहाँ पे बहुत सारे एक्सप्लोजन थ्योरीज हैं। तो कहते हैं जब साढ़े चार एक सेकंड, जब साढ़े चार बिलियन साल पहले यहाँ पे जब एक्सपेंशन हुआ था या एक्सप्लोजन हुआ था तो हमारे सोलर सिस्टम और हमारे देखिए आसपास के क्षेत्र का निर्माण हुआ। तो वहां पे किस प्रकार से बहुत सारे डेब्रिस थे, बहुत सारे देखिए मलबा था जो स्पेस में बिखर गया और जिसे बहुत सारी चीजें बनी हैं। तो क्या यहाँ पे इन मलबों के अंदर ऐसी चीजें पाई जाती हैं जो हमारे पृथ्वी पे मिलती हो, बहुत सारे प्लैनेट्स पर पाए जाते हो? तो उन सब के स्टडी के लिए ये जो स्पेसक्राफ्ट है भेजा गया था। तो यहाँ पे जो बिग एक्सप्लोजन हुआ था ना, उसके अंदर जो मलबा फैला है, उसकी स्टडी करने के लिए ये जो स्पेसक्राफ्ट है भेजा गया था। अगर आपको मैं बता दूं, छोटी सी बात ये है, देखिए स्पेस को लेके अभी बहुत सारे एजम्पशंस चल रहे हैं, यहाँ पे कोई भी ऐसी थ्योरी नहीं है जो एकदम सटीक हो। हो सकता है भविष्य में कोई ऐसा वैज्ञानिक आ जाए तो जो एकदम से एक्चुअल थ्योरी दे दे। देखिए हमने स्पेस को जितना जाना है वो बहुत कम है, ना के बराबर है, लेकिन हाँ हमारे एजम्पशंस काफी सटीक बैठे हैं, जिससे बहुत सारी चीजों को यहाँ पे शामिल किया जा चुका है, ये श्योर है। तो स्पेस में हम कभी फिर बात करेंगे, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। दूसरी बात जो इंपॉर्टेंट वो ये है, देखिए यहाँ पे हाइपोथेसिस चल रही है। हाइपोथेसिस का मतलब ये है कि हम हमने एक सटीक अनुमान लगा लिया कि ये कंडीशन यहाँ पे हुई होगी, लेकिन हो सकता है कि प्रोबेबिलिटी यहाँ पे कंडीशन कुछ और भी हो सकती है भविष्य के अंदर। देखिए जिस प्रकार से हम बोलते हैं ना, देखिए ज्योग्राफी के अंदर हमने बहुत सारी चीजों को on the base of assumption लिया है, on the base of further studies लिया है। जैसे हम बोलते हैं कि पृथ्वी के अंदर यहाँ पे क्रस्ट है, मेंटल है, कोर है। देखिए हमने पृथ्वी के अंदर वास्तव में इतनी बड़ी खुदाई नहीं की है, हमने मैक्सिमम जो गड्ढा खोदा है वो 12 या 13 किलोमीटर तक खोदा हुआ है, क्योंकि उसके बाद टेम्परेचर बहुत ज्यादा हाई हो जाता है। हम फिर कैसे बोलते हैं कि पृथ्वी की साढ़े छह हजार किलोमीटर नीचे ये मिलने वाला है। ये सारी की सारी चीजें की गई है on the base of the assumption, on the base of the studies. Volcanoes हैं और भी चीजें हैं जिनके माध्यम से हमने ये सारी की सारी स्टडीज की हैं। इसी प्रकार से सोलर सिस्टम के अंदर देखिए हम यहाँ पे स्टडीज कर रहे हैं, तो यहाँ पे किस प्रकार से एस्टेरॉइड्स का फॉर्मेशन हुआ था, इन सबके स्टडीज के लिए ये पूरा कार्यक्रम है जो किया गया है। तो देखिए नासा के द्वारा ये स्पेसक्राफ्ट भेजा गया था और आप जानते हैं मेरे साथी अभी स्पेस एस जो एजेंसी है उसने अपने देखिए क्ले लैंडिंग की है और यहाँ पे एक प्रोटोटाइप बनाया है जो बहुत ही सही तरीके से लैंड कर चुका था। अब इसकी देखिए टेस्टिंग भी हुई थी और मैंने बताया था देखिए अब आपको अभी चाइना का जो रॉकेट था यहाँ पे वो गिरा है कहाँ पे मेरे साथियों, वो कहाँ गिरा है, वो गिरा है देखिए मालदीव के पास में, जो इंपॉर्टेंट था। अब बात करते हैं देखिए दिल्ली के लाल किले के बारे में। देखिए आज मैंने ये फोटो क्यों लगाई, क्योंकि भारत की जब बात करते हैं तो भारत में दिल्ली का लाल किला है जो आज ही के दिन बनकर तैयार हुआ था मेरे साथियों। तो यहाँ पे 13 मई देखिए ध्यान से, तो 13 मई की हम जब बात करते हैं एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछेंगे तो 13 मई 1648 को देखिए दिल्ली का जो लाल किला था वो बनकर तैयार हुआ था। आपसे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछेंगे कि इसका जो मेन आर्किटेक्ट था वो किसके द्वारा करवाया गया था, तो याद कर लीजिए मेरे साथियों यहाँ पे जो मेन आर्किटेक्चर थे उनका नाम था भाई उस्ताद अहमद लाहौरी, और ये वही व्यक्ति है जिन्होंने ताजमहल का डिजाइन भी किया था, जिन्होंने ताजमहल का आर्किटेक्चर भी डिजाइन किया था। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट मुझे लगा। देखिए दिल्ली की जब लाल किले की बात करते हैं तो दिल्ली के लाल किले के प्राचीर से ये देखिए हर साल यहाँ पे देखिए जो 15 अगस्त का जो तिरंगा होता है उसे लहराया जाता है। तो कहीं ना कहीं भारत के लिए यहाँ पे देखिए एक अच्छे स्मारक के तौर पे जाना जाता है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि क्या दिल्ली के लाल किले को यहाँ पे यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया, यदि हाँ तो कब किया गया, आप इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। तो साथियों ये था आज का मैं current affairs. मैं उम्मीद करता हूं आपको बहुत कुछ नया जानने को, जानने को, सीखने को जरूर मिला होगा। और Unacademy पर देखिए आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं मेरा code to get any subscription of जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप यहाँ पे Unacademy पर एसएससी का Subscription लेते हैं तो यहाँ पे देखिए ये फीस पे ना कीजिएगा, यूज कीजिए मेरा code that is HTSIR10 and save money. And the most important part मेरे साथियों वो ये है कि आप इसकी PDF को प्राप्त कर सकते हैं by adding the Telegram, Telegram channel that is Harish Tiwari sir Unacademy. आपको मेरी फोटो मिलने वाली है with the same T shirt. आप इस टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए जहां पे live classes और यहाँ पे बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिलने वाली है। तो साथियों इन सब बातों से मैं लेता हूं विदा। हम कल दोबारा मिलेंगे बहुत ही शानदार current affairs के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।